Hi viewers, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे एक Adjustable laptop table जिसका नाम, जिसका मॉडल नंबर है Xgear A8। अगर आप ऐसे घर में रहते हैं या फिर ऐसे ऑफिस में काम करते हैं जहाँ की मेज़ जो है उसकी हाइट, टेबल की हाइट जो है वो चेयर की हाइट से कम है, तो फिर आपको चाहिए कि ये इस वीडियो को कंप्लीट देखें। और अगर आप लैपटॉप यूज़ करते हैं और आईपैड यूज़ करते हैं या फिर कोई भी टैबलेट यूज़ करते हैं या फिर आप उसी टेबल पे खाना पीना खाते हैं या फिर आप स्टूडेंट हैं और किताबें पढ़ते हैं इसी टेबल पे, तो ये आपकी कमर के लिए काफ़ी नुकसानदेह। तो इसलिए आपको चाहिए कि आप एक Adjustable laptop table को परचेज़ करें। तो आज हम एक ऐसे ही टेबल का रिव्यू अनबॉक्सिंग करेंगे इस वीडियो में। ओके जी, इस अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ एक मसला है, वो ये है कि इस टेबल का हमारे पास बॉक्स अवेलेबल नहीं है, तो डायरेक्ट आप ये टेबल ही देख सकते हैं। इसका जो मैन्युफैक्चरर है वो है XGEAR और इसका मॉडल जो है वो है A8। अगर हम इसकी डायमेंशंस की बात करें तो इसकी हाइट है 295 mm या फिर 11.6 इंचेस करें। अगर हम इसकी विड्थ की बात करें तो इसकी विड्थ है 520 mm या फिर 20.5 इंचेस। तो ये देख सकते हैं कि हमारे पास एक ब्लू कलर में एक टेबल है और इसकी बैक साइड को देखें तो हमारे पास फोल्डेबल एडजस्टेबल लेग्स हैं जिसकी मदद से हम इस टेबल की हाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर इसको कोई एंगल दे सकते हैं। इस टेबल की खास बात इसका कूलिंग फैन है। तो सबसे पहले हम इसके कूलिंग फैन को देखेंगे, इसकी स्पेक्स को देख सकते हैं हम कि ये 8 सेंटीमीटर बाय 8 सेंटीमीटर का एक फ़ैन है और इसकी स्पीड जो है वो कुछ 1900 रेवोल्यूशंस पर मिनट के आसपास है। तो सबसे पहले हम एक क्या कहते हैं इसको पावर बैंक के साथ इसको अटैच करते हैं। ये हमारे पास एक यूएसबी केबल अवेलेबल है और इस यूएसबी केबल की मदद से हम इस कूलिंग फैन को चला सकते हैं। और अभी आप देखेंगे कि ये कूलिंग फैन चलेगा, लेकिन ये कूलिंग फैन कुछ ऐसा चलेगा कि शायद आपको इसकी आवाज़ ना आए, क्योंकि ये बहुत ही एक फारिग सा, एक हल्का सा एक कूलिंग फ़ैन है। इसमें कोई ख़ास हवा का कोई मसला है जिसकी वजह से इसकी हवा जो है वो काफ़ी कम है। ना सिर्फ इसकी हवा बल्कि इसकी आवाज़ भी काफ़ी कम है। तो ये पंखे को ये महसूस करना कि ये चल रहा है, ये काफ़ी मुश्किल काम है, लेकिन आप ट्राई कर सकते हैं, देख लें। अगर आपको महसूस हो कि ये चल रहा है तो अच्छी बात है, अदरवाइज एक फीचर अवेलेबल है, ये कुछ ज़्यादा आपको काम देगा नहीं। तो अगर कोई हल्की सी हल्की वल्की कोई कूलिंग वूलिंग चाहिए आपके सिस्टम को, लैपटॉप को, तो शायद आपको कोई फ़ायदा हो जाए। ओके जी, जिस आसानी के साथ हमने ये कूलिंग फ़ैन की केबल को अनवाइंड किया था उसको आप रीवाइंड करते हैं। ये देखें काफ़ी आसान प्रोसेस है जिसके थ्रू आप इसकी केबल को दोबारा से एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपको जो मसला आएगा वो ये है कि इसका जो यूएसबी जैक है ये एडजस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। आप इसको दूसरी डायरेक्शन में वाइंड करके देखेंगे कि शायद फिर आपकी जो लेंथ है वो पूरी तरह से एडजस्ट हो जाए, लेकिन फिर भी आपका जो ये जैक है ये एडजस्ट नहीं होगा। तो इसके लिए आपको काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ेगी और एंड में आपको जुगाड़ लगा के इस यूएसबी जैक को इसके जो स्लॉट है उसमें एडजस्ट करना पड़ेगा। ओके जी, अभी आप फ्रंट व्यू देख सकते हैं इस टेबल का। अगर हम इसकी हाइट की बात करें तो इस, इस टेबल की फोर सेटिंग्स हैं जिसके थ्रू आप फोर डिफरेंट टाइप की हाइट्स को अचीव कर सकते हैं। आप 250 mm से लेके 325 mm तक इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं, या फिर अगर इंचेस की बात करें तो आप 10 इंचेस से लेके 13 इंचेस तक इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। अगर हम इसकी रोटेशन की सेटिंग की बात करें तो आप इसको पांच डिफरेंट एंगल्स पे रोटेट कर सकते हैं और आप इसको माइनस थर्टी डिग्री से लेके थर्टी डिग्री तक रोटेशन दे सकते हैं। ओके जी, ये आप इसकी मैक्सिमम हाइट देख सकते हैं जो कि थ्री थर्टी एम एम या फिर थर्टीन इंचेस है और ये इसकी सेकंड हाइट सेटिंग है जिसमें इसकी हाइट को रिड्यूस कर दिया गया है थ्री हंड्रेड एम एम या इलेवन पॉइंट एट इंचेस पे। ये आप थर्ड हाइट सेटिंग देख सकते हैं जो कि टू सेवेंटी फाइव एम एम या फिर टेन पॉइंट एट इंचेस की है और ये फोर्थ हाइट सेटिंग है जो कि टू फिफ्टी एम एम और नाइन पॉइंट एट इंचेस की है। इसके अलावा आप मजीद को कम कर सकते हैं, अगर आप इसकी लेग्स को फोल्ड कर दें तो आप ऑलमोस्ट सिक्सटी एम एम की हाइट को अचीव कर सकते हैं। ओके, जब इसकी रोटेशन की सेटिंग्स को देखते हैं कि हम किस तरह इसको रोटेट कर सकते हैं और कितने एंगल पे इसको रोटेट कर सकते हैं, तो ये देख सकते हैं बिल्कुल हॉरिजॉन्टल टेबल है इस वक्त, इसमें अभी कोई एंगल आपको नजर नहीं आ रहा, ये बिल्कुल फ्लैट है। अभी हम इसको एक एंगल देंगे, ये तो तकरीबन पंद्रह डिग्री के लगभग ये एंगल है। ये हमारे पास जो एंगल है ये तकरीबन थर्टी डिग्री का एंगल है और ये मैक्सिमम टिल्ट है जो कि आप अचीव कर सकते हैं इस टेबल के साथ। और ये इसका नेगेटिव टिल्ट है, it means इसको आप ऑपोजिट डायरेक्शन में भी रोटेट कर सकते हैं माइनस थर्टी डिग्री तक। तो अगर आपके टेबल के उस पार कोई ऐसा शख्स बैठा है जिसके साथ आप कोई चीज शेयर करना चाहते हैं तो ये टेबल आपको एक प्रोविजन देगा। अगर हम इसके साइड व्यू की बात करें तो आप देख सकते हैं इसके साइड पे हमारे पास दो तरह के लीवर्स हैं। एक ये रोटेशन लॉक है जिसके थ्रू आप इसकी रोटेशन को एडजस्ट करने के बाद उस पोजीशन पे इसको लॉक कर सकते हैं। हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे ये लॉक हो जाता है और वर्टिकल पोजीशन पे ये अनलॉक हो जाता है। ये जो हमारे पास एक लीवर है या लॉक है ये बेसिकली हाइट एडजस्टमेंट को लॉक अनलॉक करने के लिए। तो अगर आप इसको पुल करेंगे it means कि आप इसकी हाइट को आप एडजस्ट कर सकते हैं और जब आप इसको पुश बैक कर देंगे it means कि अब ये अपनी जगह पे लॉक हो गया और आप इसकी हाइट को चेंज नहीं कर पाएंगे। ओके जी, अब प्रोसेस देखते हैं कि किस प्रोसेस के थ्रू हम इस हाइट को, इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपने लीवर को पुल करना है, उसके बाद टेबल को आपने ऊपर की तरफ पुश करना है और वंस अगेन आपने इसके लीवर को पुश करके इसकी हाइट को लॉक कर देना है। अगर हम इसकी रोटेशन की बात करें तो आपको रोटेशन लॉक को हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल पोजीशन में मूव करना पड़ेगा। उसके बाद आप इस सॉरी इसकी रोटेशन को चेंज कर सकते हैं। जिस रोटेशन पे आपको इसको लॉक करना है उस रोटेशन पे रोक के आप जो लीवर है उसकी पोजीशन को वापस हॉरिजॉन्टल कर दें with respect to the table. तो ये देख सकते हैं आपके ये आप इसको नेगेटिव थर्टी से लेके पॉजिटिव थर्टी डिग्री एंगल दे सकते हैं और उसको रोटेट कर सकते हैं। आप फ्रंट व्यू से देख सकते हैं कि आप कितना इजीली इसके एंगल को चेंज कर सकते हैं और आप जिस पोजीशन में बैठे हुए हैं उस पोजीशन पे इजीली आप कोई भी काम कर सकते हैं। बेशक आप लैपटॉप यूज कर रहे हैं या आईपैड यूज कर रहे हैं या कोई भी टैबलेट यूज कर रहे हैं। तो देखिएगा ये खास एंगल पे एक टैबलेट पड़ा हुआ है इस टेबल के ऊपर और आप बहुत इजीली इसको व्यू कर सकते हैं। तो ये सैमसंग का एस सिक्स लाइट टैब है जिसका रिव्यू हमने पिछली वीडियो में किया था, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको शायद मिल जाए। ये देखिएगा ये लैपटॉप है जो कि उसी टेबल पड़ा हुआ है और आप डिफरेंट तरीके की चीजें इस लैपटॉप पे परफॉर्म कर सकते हैं। इसी तरह आप अपनी कमर को सीधा रखते हुए जो आपका पुराना टेबल है उसके ऊपर इस टेबल को रख के खाना पीना भी कर सकते हैं, किताबें पढ़ सकते हैं, लैपटॉप यूज कर सकते हैं या फिर कोई भी टैबलेट यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अगर आपके पास ये टेबल अवेलेबल नहीं है तो आपके लिए काफी मुश्किल होगा कि आप डिफरेंट टास्क को परफॉर्म कर सकें। लेकिन अगर आप इस टेबल को परचेज कर लें तो आपके लिए काफी जिंदगी आपकी आसान हो जाएगी और आपके लिए काफी बेहतरी आ जाएगी और आप कमर को सीधा रखते हुए काफी सारे काम इजीली कर सकेंगे। और अगर आप काफी थके हुए हैं या फिर आप थक गए हैं काम कर करके और आप बेड पे बैठ के या लेट के काम करना चाहते हैं तो आप इस टेबल को बेड पे भी रख सकते हैं और किसी भी एंगल किसी भी हाइट पे आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आप इसकी स्टेबिलिटी की बात करें तो अगर साइडवेज देखा जाए तो साइडवेज इसकी स्टेबिलिटी कुछ इतनी खास नहीं है। ये देख सकते हैं आप कि ये साइडवेज काफी जो है स्वे करता है, काफी जो है ये मूव करता है, जो कि काफी खतरनाक हो सकता है if you are having a cup of tea along with your laptop. ऐसा करने से आप अपने लैपटॉप को नुकसान पहुंचा सकते हैं और वो चाय का कप जो है वो आपके लैपटॉप के ऊपर गिर सकता है। तो इसलिए आप किसी भी लिक्विड को इस टेबल के ऊपर यूज मत करें क्योंकि ये कोई इतना खास टेबल नहीं। लेकिन आप इसकी रोटेशन की बात करें तो रोटेशन वाइज ये काफी स्टेबल है। आप इसकी टॉप सरफेस पे देख सकते हैं कि ये एंटी स्लिप पैड है, लेकिन इसकी जो हाइट है वो टेबल की हाइट थोड़ी ज्यादा है, जिसकी वजह से जो लैपटॉप जब आप इस पे प्लेस करते हैं तो वो कुछ स्टेबल नहीं रहता और आपको ये थोड़ा सा प्ले मिलता है। ये देखिएगा आप, ये जो लैपटॉप है ये इसके ऊपर पूरी तरह से एडजस्ट नहीं हुआ और ये देखें ये स्टेबिलिटी है साइडवेज जो है it's not very stable because कि इसकी जो लेग्स हैं वो फोल्डेबल हैं, जिसकी वजह से वो इसकी लेग्स लॉक नहीं होती है खास पोजीशन पे। अगर इसमें ये लॉक अवेलेबल होता तो शायद ये साइडवेज जो स्टेबिलिटी का इशू है वो किसी हद तक रिमूव हो जाता। तो आपको काफी केयरफुली इस टेबल को यूज करना होगा, अदरवाइज आपका लैपटॉप जो है वो आप गिरा बैठेंगे और आपको कोई नुकसान हो सकता है। तो ये इस टेबल का एक ड्रॉबैक है, इसकी स्टेबिलिटी का इशू। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये daraz पे 2599 मींस तकरीबन छब्बीस सौ रुपये का Pakistan में अवेलेबल है। और ये जिस वेंडर से मैंने परचेज किया है उसके फोर रिव्यूज हैं और सारे के सारे रिव्यूज जो है माशाल्लाह फाइव स्टार के हैं। अगर आप मलेशिया की बात करें तो ये आपको 89 रिंगिट में lazada dot com dot M Y से मिल जाएगा। अगर आप पाकिस्तानी हैं, उर्दू समझते हैं और lazada से परचेजिंग करते हैं तो आप 89 रिंगिट्स में इसको खरीद सकते हैं। और ज़ाहिर बात है आपको कुछ ना कुछ इसमें शिपिंग भी देनी पड़ेगी। अगर आप थाईलैंड में हैं तो आपको वन थाउजेंड एटी फाइव थाई बात का ये आपको ये टेबल मिल जाएगा। अगर आप सिंगापुर में हैं तो thirty two point nine zero Singaporean dollar में आप इस टेबल को परचेज कर सकते हैं। और अगर बांग्लादेश में है तो दो हज़ार सात सौ सत्तर बांग्लादेशी टका या टिका टका टका में आप इसको परचेज कर सकते हैं। इस सब प्राइस के साथ आपको शायद कोई शिपिंग भी देनी पड़े तो आप वो भी माइंड में रखिएगा। Thank you very much for watching my video and please do subscribe my channel and press the bell icon for getting the notification of my future videos. Thank you very much. Goodbye. Take care. Allah Hafiz.